कि नमस्कार मैं डॉक्टर अरुन कुमार आत्महत्या से पहले कैसे होते हैं किसी बैक्ति के सुरुवाती लच्छन जानिये क्या कहते हैं डॉक्टर सुसांत सिंग राजपुत की आत्महत्या की खबर ने सभी लोगों को गमहिन कर दिया है एक 34 साल के इवाकलाकार का इस तरह आत्महत्या करना बहद दुखत है पूरी दुनिया के चेहरों पर हसी बिखिरने वाले सुसांत यूँ चले जाएंगे कीशी ने सोचा भी नहीं था सुसांत सिंग की आत्महत्या के पीछे डिप्रेशन को बड़ी वजह माना जा रहा है ऐसे समझने सवाल उठते हैं कि डिप्रेशन की वो कौन सी स्टेज होती है जिसमें ब्यक्ति अप्टी जान तक ले लेता है आपको बता दें सुसांत की पुर्वे मेनेजर ने भी कुछ दिन पहले आत्महत्या कर ली थी आत्महत्या के बड़ते मामलों को रोका जा सकता है अगर हम इसके सुरुवाती लक्ष्णों के बारे में पता कर पाएं आईए जानते हैं क्या कहते हैं डॉक्टर डिप्रेशन के बारे में और कैसे रोका जा सकता है सुसाइट के मामलों को अचानक नहीं करता कोई भी आत्महत्या कोई भी व्यक्ति अचानक आत्महत्या जैसे बड़ा कदम नहीं उठाता है डॉक्टरों के नुशार आत्मखत्या करने वाले बेत्ती बहुत लंबे समय से सुसाइड करने के बारे में सोच रहा होता है मनोचिकित्षक डॉक्टर ने बताया कि कोई भी इतना बड़ा कदम आसानी से नहीं उठाता है व्यक्ति बहुत समय से इस सब के बारे में सोच रहा होता है, आज पास रहने वाले लोग कुछ संकेतों से आसानी से पता लगा सकते हैं कि व्यक्ति आत्मत्या जैसा कदम उठा सकता है। सबसे प्रिय व्यक्ति के निधन का कारण कई बार व्यक्ति किसी अपने को खोने के गम में को भूल नहीं पाता और उसके दिमाग में उनकी ही आदेबसी रहती है। जिस वज़ा से दुनिया से मन भरने लगता है और व्यक्ति अकेले रहना ही पशंद करता है। धीरे धीरे ये अकेलापन उसे आत्मत्या की और अगसर कर देता है। अगर आपके आसपास भी कोई व्यक्ति ऐसा है तो उसकी मदद के लिए अवस्य आगे आएं। दुखी रहना लगतार दुखी रहने से भी लोग आत्मत्या जैसे बड़ा कदम उठाने को तयार हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति जो हमेशा दुखी रहते हैं उनके आत्मत्या करने की संभाना बहुत अधिक रहती है। बातों में दुखी और उसाथ के लक्षन साब दिखाई देते हैं। इसी चीज के बारे में ऐसे व्यक्ति सकरात्मक न रहकर हमेशा निरासा जनक ही सोचते हैं। सोचल मीडिया से दुरी आत्मत्या करने वाला व्यक्ति अपने आसपास के महौल से दुर हुने लगता है। देखने में आया है कि ऐसे व्यक्ति सार्जनिक रूप से भी एक दुरी बना लेता है। सामरोह आयोजन आदी में ये सिरकत नहीं करते हैं। सोचल मीडिया जैसे प्लेटफॉर्म से भी दुरी देखी जा सकती है। अक्सर ऐसे लोग अपने पुरानी पोस्टों को भी हटा देते हैं। अगर बेक्ति ऐसा कुछ कर रहा है तो हो सकता है कि वो आत्महत्या जैसे बड़ा कदम उठाने जा रहा हो। हाला कि ये भी हो सकता है कि किसी बेक्ति गत कारणों से सोचल मीडिया से दूरी बना रहा हो। लेकिन इन संकेतों को इंकार नहीं किया जा सकता। बेवहार में बदलाव। आत्मत्य करने वाले बेक्ति के बेवहार में कुछ समय पहले से बदलाव आना सुरू हो जाते हैं। ऐसे लोग दुनिया से दूर भागने लगते हैं और अकेला रहना सुरू कर देते हैं। ऐसे लोगों को घर में किसी का आना जाना भी पसंद नहीं आता है। अगर आपके किसी परिचीत के वेवार में अचानक नकल आत्मत्प बदलाव वो जूरू हो गया तो यह समझा जा सकता है कि वह निकट भाषिस में आत्मात्या जैसा कदम उठा सकता है। किसी चीजसे डर। ब्यक्ति किसी चीज से डर की वज़ा से भी आत्मत्या जैसा बड़ा कदम उठा सकता है बहुत से मामलों में ऐसा भी होता है कि किसी चीज का डर ब्यक्ति को आत्मत्या करने के लिए मजबूर कर देता है जैसे अभी कुछ समय पहले ही हमारे सामने एक मामला आया की दिल्ली में I.R.S. अधिकारी ने कुरोना के डर से वज़ा से तेजाब पी कर अपना आत्मत्या कर लिया मांसिक रूप से परिशान रहने लगे अगर कोई ब्यक्ति मानसिक रूप से परिशान रहने लगी तो उनकी हर संभव मदद का प्रयास करें मानसिक तौरपर प्रशान ब्यक्ति के आत्मत्या करने की संभावना अधिक होती है ब्यक्ति मानसिक रूप से परिशान कई कारणों से हो सकता है आत्मत्या से पहले अपनों से बात आत्मत्या करने वाला बेक्टी अंतिम समय में अपनों से बात जरूर करता है आत्मत्या के अधिकतर मामलों में देखा गया है कि आत्मत्या करने से पहले बेक्टी जिससे सबसे अधिक प्रेम करता है उससे बात अवस्य करता है बहुत से मामलों में देखा जाता है कि आत्मत्या करने से पहले बेक्ती अपनों से माफी भी मांगता है अगर आपका कोई अपना आपको कॉल करके आप से कुछ अलग तरीके से बात करें तो आपको ऐसा लगी कि call करने वाला व्यक्ति कुछ परिशान है तो तुरत उसकी मदद करने का प्रयास करें पैनिक अटेक डॉक्टरों के अनुशार बहुत कम मामलों में ऐसा होता है कि व्यक्ति को पैनिक अटेक भी पढ़ने लगता है पैनिक अटेक पड़ने को आत्मत्या का संकेत समझा जा सकता है अगर आपको आज़ पास किसी ब्यक्ति को पैनिक अटेक पड़े तो आपको उसकी मदद करनी चाहिए आएए जानते हैं क्या होता है पैनिक अटेक चींता और डर की सुरूवात होना ही panique attack कर लाता है Panique attack होने से बेक्ती अचानक से घवराने लगता है और उसे बहुत अधिक डर लगना सुरू हो जाता है Panique attack के ये लक्षन है पशीना आना, घवराहट, सांस लेने में तकली, दम घुटना, चक्कर आना या हलका हलका महशूश होना, ठंड लगना, अस्तब्ध हो जाना, मरने का डर इत्यादी अंत में मैं इतना कहूँगा कि मेरा ये स्पीच सिर्फ जागुरुत्ता बढ़ाने के लिए साजा किया जा रहा है डिप्रेशन से संबंधित, जानकारी और लक्षनों को समझने के लिए आप अपने डॉक्टर का सलाह लेना अवस्य जरूरी है धन्यवाद आपका अपना डॉक्टर अरुन कुमार मॉर्निंग और इवनिंग वाक के लिए जा रहे हैं तो बढ़ते ये सावधाने स्वस्त रहने के लिए वाक करना महत्यपून है पर इस वज़ा से वाक करते समय बहुत से चीजों को ध्यान में रखना बहुत जरूरी है पिछले कुछ समय से देश में नहीं जा सकते थे अब लोगडाउन में ढील दी जाने लगी है और लोग घरों से बहार निकलने लगी है अब काफी संख्या में लोग मॉर्निंग और इवनिंग वाक के लिए जा रहे हैं इस समय मॉर्निंग और इवनिंग वाक के लिए जाना खतरनाक सा भीत हो सकता है क्योंकि अभी भी कॉरोना वाइरस की मामलों में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है अगर आप भी इस समय मॉर्निंग और इविनिंग वाक के लिए जा रहे हैं तो कुछ बातों का विसेश ध्यान रखे कॉरोना वाइरस से बचने के लिए कुछ सावधानिया बरतनी आवस्यक है बिमार वैक्ति विसेश सावधानी बरते कॉरोना वाइरस का संकरमन उन लोगों को असानी से हो सकता है जो किसी बिमारी से पेडित है कई सोधों के अनुसार बुजर्ग वैक्तियों, डाइविटिस जैसी बड़ी विमारियों से पेडित वैक्तियों को कॉरोना वाइरस से संकरमन आशानी से हो सकता है ऐसे वैक्तियों को मॉर्निंग और इवनिंग वाक की सलाथ दी जाती है लेकिन इस वक्त अगर आप मॉर्निंग और इवनिंग वाक के लिए जा रहे हैं तो अपना विसीज ध्यान रखे कुछ सावधानिया बरतने से कोरोना वाइरस से बचा जा सकता है आईए जानते हैं मौर्निंग और इवनिंग वाक करते समय क्या सावधानी बढ़तने की आवसकता है कम से कम 12 से 20 फीट की दूरी रखे कोरोना से बचने के लिए जारी गाइड लाइन के अनुसान कम से कम 6 फीट की दूरी रखने को कहा गया है परंतु वाक करते समय कम से कम 12 से 20 फीट की दूरी रखने रखना ज़रूरी है क्योंकि वाक, साइकलिंग, जॉगिंग करते समय ड्रॉपलेट्स अधीक दूर तक ट्रेवल कर सकते हैं एक अध्यन के अनुसान अगर कोई वैक्ती 4 किलोमीटर प्रती घंटा की रफ्तार से वाक करता है तो ड्रॉपलेट्स के 16 किलोमीटर तक ट्रेवल करने की संभावना रहती है इसलिए ध्यान रखें कि आपको कम से कम 12 से 20 फीट की दूरी वाक करते समय ध्यान रखें बहुत से लोग वाक करते समय हम आडियो प्रोड़क्ट्स का इस्तमाल करते हैं इस समय ऐसा ना करें क्योंकि अक्सर हम संगीत की धून में खो जाते हैं जिस वज़े से दूरी का ध्यान भी नहीं रहेगा और हम अपने रणिंग पत से भी पटक सकते हैं इस समय इस बात का भी ध्यान रखें कि आपने वाक करते समय किसी और के रणिंग पत में नहीं चलना है अपना एक पत निर्धारित कर उसी में चलें हमेशा उसे रास्ते को ही चुने जिसमें कम लोग वाक करते हैं मास्क ना पहने वाक करते समय मास्क ना पहने मास्क पहनने से आपके स्वास्त को नुकसान हो सकता है वाक जोगिंग या दौरते समय सरीर को ऑक्सिजन की आविशक्ता अधीक होती है इस समय अगर आप मास्क पहन लेंगे तो आपको सही मातर में ऑक्सिजन नहीं मिल पाएगी जिस वज़े से आपके सरीर को नुकसान हो सकता है आपको इस वात का विसेश ध्यान रखना होगा भीर भाड़ वाली जगहों से रहे दूर वाक के लिए उन स्थानों पे जाना ठीक है जहां पर अधिक भीर भाड़ ना हो अधिक भीर भाड़ वाली जगहों पर जाने से खोरोना वाइरस से अधिक संक्रम होने का खत्रा बढ़ जाता है लोग आपके पास आए तो करे ये काम वाक करते समय अगर लोग आपके पास आते हैं तो उन से दूरी पूरी तरफ बना ले उस समय वाक से थोड़ा ब्रेक ले ले और मास्क पहन ले वाक करने की तुरंक बाद मास्क ना पहने कुछ दे रुकने के बाद ही मास्क पहने वाक करते समय हर्ट बिट तेज हो जाती है अजब हर्ट बिट समाने हो जाए तब हीम मास्क पहने किसी भी चीज को छूने से बचे जब आप वाक के लिए घर से बाहर जाते है तो किसी भी चीज को ना छूए इस समय पार्क में लगे बैंचेज में बैठना भी सुरच्छित रही अगर आप किसी चीज को छू लेते हैं तो तुरंट साबून और पानी से हाथ धोले अगर पानी और साबून ना हो तो सैनिटाइजर का इस्तेमाल करे फास्ट रनिंग ना करे इस समय फास्ट रनिंग ना करे आप अगर फास्ट रनर भी है फिर भी आपको फास्ट रनिंग ना करने की सला दी जाएगी फास्ट रनिंग करने से सोसल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हो पाएगा उचित देरी का पालन हो पाए तब ही जाए वाक कपर कोरोना वाइरिस से बचने के लिए जरूरी है कि एक दूसरे से उचित दूरी बनाए जा सके अगर आप वाक करते समय दूसरे लोगों से उचित दूरी बना पाए तब ही वाक के लिए जाए अगर ऐसा संभव नहीं है तो घर पर रह कहने योग या एक्सरसाइज करे मैं ललीता कुमारी धन्यवार